आज Roman Reigns ने Smackdown के एपिसोड में एक स्पेशल मोमेंट दिया है जिसने Smackdown को क्या स्पेशल बनाया उसके बारे में हम लोग बात करेंगे। लेकिन Smackdown की जो स्टार्टिंग है वो ऊसोस और न्यू डे के मैच के साथ स्टार्ट होती है। और पता है मेरे को आज ये बात रियलाइज हुई जब मैंने सोचा कि अगर मैं एक ऐसा मैच देख रहा हूँ जो कि मैं पहले भी देख चुका हूँ और बहुत बार देख चुका हूँ, तो जब तक मैच का क्लोजिंग मोमेंट नहीं आ जाता शायद मेरा उस मैच में इंटरेस्ट नहीं बनता, और वही चीज़ यहाँ पे थी। लेकिन भाई जैसे ही मेरा वो मोमेंट हिट हुआ कि अब मैच यहाँ से इंटरेस्टिंग हो रहा है, ऊसोस और न्यू डे इस मैच को क्या लेवल पर लेके गए भाई, वो तो कैसे किक आउट किया एक्जेवियर वुड्स ने, मुझे समझ में नहीं आ रहा कि पहले उनको एक सुपर किक पड़ी, उसके बाद डबल सुपर किक पड़ी, फिर डबल सुपर किक पड़ी, ऊपर से फिर डबल स्प्लैश आता है उनके ऊपर, और still Xavier Woods kicks out. और वो मेरे लिए बहुत सरप्राइजिंग शॉकिंग मोमेंट था। मुझे लगा कि ठीक है अब तो ये न्यू डे का काम तमाम हो गया, और जब ये चीज़ हुई मुझे सच में लगने लगा कि यार न्यू डे जीत सकती है शायद मैच को, लेकिन को, कोशिशें भरपूर करी न्यू डे ने मिलकर एक्जेवियर वुड्स ने और कोफी ने, बट एंड में वन डी फिनिशर के साथ में ऊसोस ने अपनी अनडिस्प्यूटेड नहीं tag team undisputed championship undisputed tag team championship को रिटेन कर लिया है। और गाइस उन्होंने एक रिकॉर्ड को सरपास सरपास कर लिया है जो कि न्यू डे का फोर एटी थ्री डेज का है अभी तक का, लेकिन अब वो ऑलरेडी 481 डेज तक पहुंच चुके हैं अब, क्योंकि आगे कोई चैंपियनशिप उनको डिफेंड करनी नहीं है, तो इसका मतलब कि अब बस दो तीन दिन के बाद जो ऊसोस हैं वो WWE की हिस्ट्री में longest reigning tag team champions बन जाएंगे। और ये काम उन्होंने न्यू डे के सामने किया है जिनके पास अब तक ये रिकॉर्ड है, तो ये अपने आप में और भी ज्यादा स्पेशल हो जाता है। सारा नजारा Roman Reigns बैक स्टेज से देख रहे होते हैं और आज कहते हैं कि वो कुछ स्पेशल बताएंगे, लेकिन वो चीज अभी खैर बात के लिए है। नेक्स्ट मैच आता है नाकामुरा एंड संतोस एस्कोबार में, और ये हो रहा है वर्ल्ड कप के अंदर। और मुझे सबसे बड़ी बात ये लगी कि पहले भी वर्ल्ड कप था, ऐसा फील ही नहीं था कुछ कि वर्ल्ड कप है, क्योंकि कंट्रीज को कोई रिप्रेजेंट ही नहीं कर रहा, लेकिन यहाँ पे वो चीज थी, मैक्सिको और जापान के बीच बैटल थी एंड जीत हो गई है यहाँ पे सैंटोस एस्कोबार की, जो कि मेरे लिए थोड़ा सा सरप्राइजिंग है कि नाकामुरा के सामने उनको विक्ट्री मिली है and still triple H control में है और फिर भी नाकामुरा हार गए, तो थोड़ा सा अजीब है, शायद उनको रिपैकेज करने तक का टाइम लग रहा है। और सैंटोस एस्कोबार ने इस मैच में जो है विक्ट्री ले ली। बैक स्टेज से हमको एलए नाइट देखने को मिलते हैं और ब्रे वायट उनके सेगमेंट में इन्वॉल्व है। यार भाई ठीक है, एलए नाइट बहुत सारे लोगों को पसंद है, पर्सनली मुझे अभी उनके अंदर कोई ऐसा खास एलिमेंट नहीं लगा, एनएक्सटी से भी मैंने उनको फॉलो किया है, लेकिन जब एक ऐसा बंदा जिसके पास बहुत सारी स्टार पावर चल रही है अभी, बहुत सारे आईबॉल्स हैं उसके ऊपर, उसको क्यों लुच्चू पुच्चू सेगमेंट के अंदर डालना है यार, उससे उसकी हाइप मरती है। ब्रे वायट को अगर लाना है तो सही सही, आप सोचो ब्रे वायट ऐसी लूल तरीके से बैक स्टेज आ गए, अब जब वो आ, अब वेट क्या करेंगे फैंस ब्रे वायट को देखने का, अगर कुछ नहीं है ठीक ढंग का प्लान तो मत दिखाओ। वो आप कह सकते हो कि स्टोरी लाइन प्रोग्रेशन है, वीक बाय वीक आपको सुपरस्टार को दिखाना होता है, लेकिन यार ऐसे सेगमेंट में पर्सनली मुझे मजा नहीं आया। ऊपर से एलए नाइट उनको बोल रहे हैं भाई तेरे पास जो टॉयज है उसको तू वहां वहां डाल ले जहां पे तुझे प्लेजर आता है, फिर ब्रे वायट गुस्सा आ गया, वो पटक रहे हैं उनको। तो ये मेरे को पर्सनली बुकिंग बहुत मतलब बहुत बुरी लगी कि ब्रे वायट को सेगमेंट में क्यों डाला इन्होंने। अब आपको लग रहा होगा मैं ज्यादा रिएक्ट कर रहा हूँ, बट नहीं, आपको पता है मैं यूजुअली ओवर रिएक्ट कभी भी नहीं करता किसी चीज़ के ऊपर, चीज़ ज़्यादा भी होगी तो मैं उसको लाइट वे में बताता हूँ, लेकिन ये सच में बेकार है यार, ब्रे वायट को ऐसा नहीं दिखाना चाहिए। कुछ है जेन्युइनली उनके लिए प्लान सच में। अब एलए नाइट से स्टोरी लाइन की शुरुआत है जो भी है, ऐसे नहीं करनी चाहिए यार बिल्कुल भी। और एलए नाइट के साथ स्टोरी लाइन तो पहली बात देनी नहीं चाहिए क्योंकि उनका कैरेक्टर अलग चल रहा है और ब्रे वायट को उस समय बड़े स्टार के साथ लाने की जरूरत है। ये वही बात होगी कि तुम सुपरस्टार की बनी बनाई हाइप को खत्म कर रहे हो। इसके बाद अगला मैच आता है सिक्स पैक चैलेंज, जहां पे जो भी सुपरस्टार जीतता है उसको रोंडा राउजी के सामने सर्वाइवर सीरीज में विमेंस Smackdown वुमेन्स चैंपियनशिप के लिए अपॉर्चुनिटी मिलने वाली। नंबर वन कंटेंडरशिप के लिए मैच था, बेसिकली मैच था Liv Morgan versus Raquel Rodriguez versus Shotzi Blackheart versus Sonya Deville versus Lacey Evans और जाया ली के बीच में। देख के लग रहा था कि लिव मॉर्गन आसानी से मैच को जीत जाएंगे, लेकिन मैच में कुछ अलग ही होता है। एक तो एक ही इस मैच से सिर्फ एक ही चीज याद रहने वाली, वो है टेबल स्पॉट, जो कि बॉच हो गया था, बिल्कुल भी टेबल नहीं टूटी वहां पे, बट स्टिल कमेंटेटर्स को ऐसा दिखाना है कि वाह क्या ही चीज हुई। एंड में शॉटजी ब्लैक हार्ट ने इस मैच में विक्ट्री ले ली है और वो चैलेंज करेंगे रोंडा राउजी को at Survivor Series for SmackDown women's championship. क्या उनके साथ होने वाला है इस बात का ग्लिम्स उनको बैक स्टेज से मिल जाता है जब शॉटजी एंड एमा है, और एमा को क्रश है मैट गैप मॉस के ऊपर। ये पता नहीं क्या शुरू करने वाले हैं अब ये। आ, <laughs> सीन क्या बनता है यहाँ पे, शॉटजी ब्लैक हार्ट को आके पीछे से आ, आ, शेना बेजलर ने जकड़ लिया जब उनका फोकस रोंडा राउजी के ऊपर होता है। पहले शेना बेजलर ही आई थी, तो एक आइडिया मिल गया है शॉटजी ब्लैक हार्ट को कि अब रोंडा राउजी के साथ उनकी फ्यूड है तो उनको क्या क्या चीजें फेस करनी पड़ सकती हैं। अगला मैच आता है वर्ल्ड कप के लिए Jinder Mahal and Braun Strowman के बीच में। एंड ये मैच के अंदर क्या सीन था, जिंदर महल ने मैच से पहले कहा है कि अब देखो मैं क्या करता हूं, मुझे कोई नहीं रोक सकता, इस ट्रॉफी तक मैं पहुंचूंगा, उसके बाद मैं इंटरकॉन्टिनेंटल चैंपियनशिप को अपने नाम करूंगा। लेकिन ब्रॉन स्ट्रोमैन ने आके जो रगड़ा है जिंदर महल को, और गाइज ये बात शायद मुझे लग रहा है बहुत हद तक सच है, कोई मैं बोल्ड प्रिडिक्शन नहीं कह रहा, सिर्फ सोशल प्रिडिक्शन है मेरी, जिंदर महल के साथ अब कुछ नहीं होने वाला डब्ल्यू डब्ल्यू कंपनी के अंदर, क्योंकि अब ट्रिपल एच कंट्रोल में है और विंस मैकमैन का एक पूरा प्रोजेक्ट है जिंदर महल, और मुझे लगता है ट्रिपल एच जिस तरीके से चीजों को देखते हैं जिंदर महल उनकी उस सारी चीजों के अंदर फिट नहीं बैठते। I hope मैं इसमें गलत हूं, लेकिन मुझे ऐसा लग रहा है। अब आपको क्या लग रहा है जिंदर महल के फ्यूचर के बारे में मुझे बताना, लेकिन I hope triple H के कंट्रोल में उनके साथ अच्छी चीजें हों, इसलिए नहीं कि वो रेसलर कैसे हैं या फिर कुछ भी है, भाई वो ऑलरेडी कुछ कर चुके हैं डब्ल्यू डब्ल्यू के अंदर, और यूजुअली सुपरस्टार्स को इनिशियल पुश मिलना काफी मुश्किल होता है, वो जिंदर महल के पास ऑलरेडी है क्योंकि उन्होंने ग्रैब करी थी डब्ल्यू डब्ल्यू चैंपियनशिप, तो I think उनके साथ चीजें अच्छी होनी चाहिए, बट मुझे लगता नहीं कि कुछ ऐसा होने वाला। और आज भी ब्रॉन स्ट्रोमैन ने जिंदर महल को तहस नहस करके आगे जो है स्पॉट बना लिया वर्ल्ड कप के अंदर। अगला मैच जेलिना वेगा और बी फैब के बीच होने वाला था होने वाला था कि मैं क्यों कह रहा हूँ, क्योंकि यहाँ पर Viking Raiders के साथ Sarah Logan ने आके जो डिस्ट्रक्शन मचाई है, उन्होंने जो है पूरी जो हिट रो है उसको तोड़ फोड़ करके रख दिया है, और जो लुक है Viking Raiders का वो बड़ा खतरनाक है, Sarah Logan का भी साथ में खतरनाक है, Sarah Logan का तो बिल्कुल ही यूनिक है। और Viking Raiders ऐसी टीम है जिन्होंने, हम कहते हैं ना, एक सुपरस्टार जो कि रिटर्न करते ही रहता है, वो एज है। लेकिन अगर मैं आपसे बात करूं रीपैकेज होने की, तो सबसे ज्यादा WWE की हिस्ट्री में कौन सी टीम को रीपैकेज किया है, किस सुपरस्टार को रीपैकेज किया है, तो वो एरिक एंड आइवार हैं। ये Viking Raiders को जितनी बार रीपैकेज किया, मुझे नहीं लगता ना कभी ये होगा और ना कभी हुआ है इससे पहले। बट अब क्योंकि अगेन ट्रिपल एच कंट्रोल में है और आपने इनको एनएक्सटी के अंदर देखा होगा, ये जो रेड वगैरह करके आते थे, अपनी तगड़ी वाली चीज दिखाते, जो Viking Raiders इनका नाम है वहां से शायद वॉर रेडर्स था, तो ये अब अपनी वो फील लेकर आएंगे मुझे ऐसे लगता है। और इस बार रिपैकेज करना शायद आखिरी बार होगा और यही वो चीज है जो क्लिक होने का वेट कर रहे थे Viking Raiders, शायद अब वो उनको मिल जाएगी अब की बुकिंग के हिसाब से। और गाइस शो के मेन इवेंट के अंदर हमको देखने को मिलती है the Bloodline Roman Reigns के साथ Solo Sikoa, Jimmy and Jey Uso, साथ में पॉल हेमन। Roman Reigns रिंग के अंदर आके एक्नॉलेज करने के लिए बोलते हैं और पॉल हेमन कहते हैं कि कैसे वो सऊदी अरब से आए हैं और यहाँ पे इस हेल होल वाली जगह पे, तो इस पर क्राउड उनको बू करने लग जाता है। फिर वो यहाँ पे उसोस की बात कर रहे हैं, उनकी हिस्ट्री की बात कर रहे हैं, उनकी तारीफें हो रही हैं और Roman Reigns special moment के ऊपर आते हैं और वो कहते हैं कि मेरे कजिन्स होना ऐसा कोई मतलब ये मेरे कजिन है, वो उसी बात को लेकर एक बहुत बड़ी फील ले रहे हैं और कह रहे हैं कि कैसे ग्रेटेस्ट होने में भी हम हैं तो हमको इसको करना है सब कुछ। अब इससे पहले कि वो जिमी एंड जे लेके कुछ स्पेशल चीज बोलने वाले थे, ब्रॉलिंग ब्रूट्स का थीम सॉन्ग प्ले होता है, बुच एंड रिज हॉलैंड आते हैं और जैसे ही वो आए उसके बाद बुच तो अपने बड़े गुस्से में लग रहे हैं और वो कहते हैं कि हम तुम्हारी बकवास सुनते सुनते थक चुके हैं। उसके बाद यहाँ पे रिटर्न देखने को मिलता है शेमस का। शेमस के साथ यार आते ही चुलबाजी हो गई क्योंकि उनका माइक ही काम नहीं कर रहा। सोचो भाई, बंदा पूरे पैशन से आया, पूरी एनर्जी लेके अंदर से पंप्ड अप होके कि अब वो बोलेगा Roman Reigns के सामने, लेकिन उसी टाइम पर उसका माइक काम नहीं करता और माइक उसका ऐसे काम नहीं करता कि Roman Reigns उनकी छिलने लग जाता है कि भाई तेरा तो माइक ही काम नहीं कर रहा। अब शेमस ने थोड़ा सा कवर करने की कोशिश करी, उतना अच्छा हुआ नहीं, लेकिन वो कहते हैं कि बात बात क्यों करना, सामने आके सब कुछ कर लेते हैं। और ये तीनों के तीनों सुपरस्टार बढ़ रहे हैं पूरी ब्लड लाइन के सामने, इनके बीच ब्रॉल हो रही है और ऑब्वियसली नंबर्स गेम्स की नंबर नंबर्स गेम की वजह से ब्लड लाइन ऊपर आ रही है। बट शेमस के साथ, बुच के साथ, रिज हॉलैंड के साथ ड्रू मैकेंटायर भी निकल के आते हैं और उसके बाद जो मामला है वो थोड़ा सा इक्वलाइज होता है। हालांकि उसके बाद भी इक्वलाइज नहीं हुआ क्योंकि ड्रू मैकेंटायर को Roman Reigns बजा रहे हैं। मेरे को ये देखकर अच्छा नहीं लगा कि ड्रू मैकेंटायर ने सोलो सिकोवा को गिरा दिया। भाई मैं सोचा इस बंदे को रखो थोड़ा सेपरेट, उसको थोड़ा स्ट्रॉन्ग दिखने दो, ऐसा बड़ा दिखने दो, बट वो चीज़ नहीं करी। खैर छोटी सी बात है, कोई ज़्यादा बड़ी बात नहीं है। और जो Smackdown की क्लोजिंग है वो होती है इनकी ब्रॉल के साथ में। अब क्लियर यहाँ से क्या इंडिकेशन है, इससे क्लियर इंडिकेशन ये है कि स्पेशल मोमेंट यही था कि स्पेशल मोमेंट में हमको कुछ नहीं मिला और स्पेशल चीज ये है कि वॉर गेम्स के अंदर क्लियरली मैच नजर आ रहा है, वो है ब्लड लाइन वर्सेस ये ड्रू मैकेंटायर, शेमस, बुच और रिज हॉलैंड। अभी क्योंकि यहाँ पर सैमी जेन है तो वो भी आएंगे। सैमी जेन आज शो पर क्यों नहीं थे? सैमी जेन इसलिए नहीं थे क्योंकि हमको रीजन बताया गया, कुछ पर्सनल रीजंस हैं उनके, तो खैर उसके बारे में क्या ही बात करें, वो नहीं थे तो नहीं थे तो नहीं थे, लेकिन we want Sami के चैंट जरूर लग रहे थे, तो यहाँ से सैमी आ जाएंगे और I think एक और बंदा इधर से आपको देखने को मिल जाएगा। तो वॉर गेम्स के लिए मैच सेटअप है। Roman Reigns ने रिएक्शन भी दिया है जो Usos हैं, क्योंकि वो लॉन्गेस्ट reigning WWE के tag team champions बनने वाले हैं। आप लोग इस पिक्चर को देख सकते हो जहां पे Roman Reigns खड़े हुए हैं और उन्होंने Usos को आगे किया हुआ है। क्लियरली क्या बताना चाह रहे हैं आप लोग समझ जाओ। और कैप्शन में लिखा है greatest hashtag SmackDown hashtag Bloodline. तो अब बड़ा मैच सेटअप है और Survivor Series WarGames definitely काफ़ी ज़्यादा मज़ेदार होने वाली है। वीडियो मज़ेदार लगी तो like share subscribe notification bell को ऑन कर दो and see you guys in my next video.